देखिए यहाँ पर हम देखते हैं ये टू the point notes हैं जो कि हमने तैयार किए हैं, और ये तैयार हमने नहीं किए हैं, बेसिकली दृष्टि की जो वेबसाइट है उसी से हमने कॉपी किया है ये, और वहीं से मटेरियल रेडी किया है। तो आप दृष्टि की वेबसाइट पर जाकर भी ये मटेरियल रेडी कर सकते हैं और यहाँ से आप एज ए ऑडियो फॉर्म में सुन सकते हैं इसको। बाकी कुछ ऐसा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर नहीं दिया जाएगा, सिर्फ जो नोट्स है उसको एक तरीके से ऑडियो फॉर्म में आपको सुनाया जाएगा। टू the point notes हैं ये सारे सारे के सारे जो नोट्स हैं वो टू the point notes हैं। तो ये बेसिकली तो सिविल सर्विसेज के लिए है, पेपर फर्स्ट के लिए सिलेबस है, उसका पार्ट्स है इस टू the points. तो सबसे पहले हम देखते हैं दिल्ली सल्तनत का सेक्शन है। दिल्ली सल्तनत में 1200 से 1400 गुलाम वंश ने शासन किया है, इसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए दिल्ली सल्तनत में प्रीलिम्स के लिए कौन कौन से टॉपिक हैं दिल्ली सल्तनत में वो इम्पोर्टेंट हैं। एक तो इल्तुतमिश का जो शासन रहा है उनका किस तरीके का रहा है, कुतुबुद्दीन ऐबक है उनका शासन किस तरीके से रहा है, रजिया सुल्तान का शासन किस तरीके से रहा है और बलबन का शासन किस तरीके से रहा है। मतलब चार लोग इंपॉर्टेंट हैं यहाँ पर, इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक, रजिया सुल्तान और बलबन। और मेंस के हिसाब से अगर इम्पोर्टेंट देखें हम कि मेंस के हिसाब से क्या क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो देखिए मेंस के हिसाब से दिल्ली सल्तनत का जो प्रशासनिक तंत्र है, किस तरीके से दिल्ली सल्तनत का प्रशासन चलता था उसके बारे में, और दिल्ली सल्तनत में जो बड़प्पन है उसका महत्व क्या है, ये दो टॉपिक हैं वो मेंस के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो सबसे पहले बात हम कर लेते हैं यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक की। कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि प्रथम इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक, इन्होंने प्रथम मुस्लिम राजवंश की स्थापना कैसे की उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक का जो शासनकाल रहा है वो रहा है आपका 1150 से 1210 तक इनका शासनकाल रहा है। अब कैसे उन्होंने मुस्लिम राजवंश की स्थापना की उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक है दिल्ली सल्तनत का संस्थापक भी था ये, और गुलाम वंश का ये पहला शासक था। यह गोरी साम्राज्य का सुल्तान मोहम्मद गोरी का एक गुलाम था। क्योंकि अगर हम बात करें गोरी साम्राज्य की, तो गोरी जो साम्राज्य था, गोरी साम्राज्य उसका एक सुल्तान था, मोहम्मद गोरी के साम्राज्य का सुल्तान था मोहम्मद गोरी। उस मोहम्मद गोरी का ये क्या था, गुलाम था। कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। अब बात आती है 1206 की। 1206 में क्या होता है, 1206 में मोहम्मद गोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को अपना उत्तराधिकारी बना दिया।
और उसने तराइन के युद्ध में, जो कि 1192 में लड़ा गया था तराइन का युद्ध। तराइन का युद्ध कब लड़ा गया था? 1192 में लड़ा गया था। और तराइन के युद्ध के बाद भारत में तुर्की सल्तनत के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। मतलब कि भारत में जब तराइन का युद्ध हुआ 1192 में, तो तराइन के युद्ध के बाद में भारत में जो तुर्की सल्तनत है, तुर्क लोगों का जो शासन है भारत में, उसका विस्तार किसने किया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही उसका विस्तार किया था। अब आगे की चर्चा करते हैं। आगे क्या होता है, मुइजुद्दीन का एक और गुलाम यल्दुज गजनी, यल्दुज है वो गजनी में, मुइजुद्दीन का एक और गुलाम था यल्दुज। अब ये यल्दुज नाम का जो गुलाम था, जैसे आप यहाँ पर बात कर सकते हैं, नीचे ले लेता हूँ मैं इसको, देखिए यहाँ पर आप बात कर लीजिए, मुइजुद्दीन का एक और गुलाम था यहाँ पर यल्दुज। यल्दुज है, इसने गजनी में क्या किया, शासन किया, मतलब कि गजनी में ये सफल हुआ। गजनी में ये मुइजुद्दीन का एक और गुलाम था यल्दुज, जो कि गजनी में सफल हुआ। और गजनी के शासन के रूप में यल्दुज ने दिल्ली पर भी शासन करने का दावा किया। मतलब वो गजनी में तो सफल हो ही गया था, अब यल्दुज जो है वो दिल्ली में भी शासन करने का इच्छा रखता था, यानी दिल्ली में भी वो शासन करने का दावा करता था। हालांकि वह लाहौर से शासन करने वाले ऐबक द्वारा स्वीकार नहीं किया गया था, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक है वो लाहौर से शासन कर रहा था दिल्ली में, और यल्दुज है वो दिल्ली पर शासन करना चाहता था गजनी से। लेकिन इसी समय से सल्तनत ने गजनी से अपने संबंध यहाँ पर तोड़ लिए थे। तो यही वो समय था जब सल्तनत जो थी तुर्की सल्तनत, उसने गजनी से संबंध तोड़ लिए थे। इससे पहले गजनी से अच्छे खासे संबंध थे, लेकिन यहाँ पर गजनी से संबंध तोड़ लिए। और गुलाम वंश की स्थापना का जो श्रेय है वो कुतुबुद्दीन ऐबक को ही जाता है। और गुलाम वंश को हम किसके नाम से जानते हैं? गुलाम वंश को हम मामलुक वंश के नाम से भी जानते हैं। मामलुक वंश, तो गुलाम वंश है, इसको मामलुक वंश के नाम से भी जाना जाता है। और भारत में दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाला जो पहला मुस्लिम राजवंश था वो था गुलाम वंश। अगर पूछा जाए कि गुलाम वंश कौन था, तो दिल्ली सल्तनत पर पहला मुसलमान राजवंश जिसने शासन किया था वो गुलाम वंश था। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है उसको लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? लाख बख्श के नाम से भी कुतुबुद्दीन ऐबक को जाना जाता है। अब हम बात करते हैं कि इल्तुतमिश ने अपने क्षेत्र का विस्तार है वो किस तरीके से किया था, क्योंकि इल्तुतमिश का जो शासनकाल रहा है वो 1210 से 1236 तक इनका शासनकाल रहा है और इसमें उन्होंने अपने क्षेत्र का विस्तार कैसे किया। सबसे पहले तो 1210 में चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर घायल होने के कारण कुतुबुद्दीन ऐबक है उसकी मृत्यु हो जाती है। और कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में आ जाते हैं इल्तुतमिश। तो कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई थी? जब वो पोलो खेल रहे थे, चौगान खेल रहे थे, तो पोलो को यहाँ पर चौगान कहा गया है, तो उस समय घोड़े से गिरकर घायल हो गए थे और घायल होने के बाद में उनकी मृत्यु हो जाती है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में उनका उत्तराधिकारी आता है इल्तुतमिश, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक का क्या था, दामाद था, पुत्र नहीं था। इल्तुतमिश को उत्तर भारत में तुर्की विजय का वास्तविक समेकक माना जाना चाहिए। मतलब कि उत्तर भारत में तुर्की विजय के बारे में अगर सही तरीके से जाना जाता है तो इल्तुतमिश को जाना जाना चाहिए। वास्तविक जो समेकक है, विजय का वास्तविक समेकक इल्तुतमिश को ही माना जाता है। और जब इनका राज्याभिषेक हुआ था, तो जब इल्तुतमिश का राज्याभिषेक हुआ था तो उसी समय अली मर्दन खान है, उन्होंने स्वयं को बंगाल और बिहार का राजा घोषित कर दिया। तो बंगाल और बिहार में कौन शासन कर रहे थे उस समय? अली मर्दन खान। अली मर्दन खान ने खुद को बंगाल और बिहार का राजा घोषित कर दिया। कब? जब इल्तुतमिश सिंहासन पर बैठा था। सबसे पहले दिल्ली के पास इल्तुतमिश के कुछ साथी अधिकारी भी उनके अधिकार को स्वीकार करने के लिए अनिच्छुक थे। मतलब कि दिल्ली के पास ही उसके कुछ साथी अधिकारी थे इल्तुतमिश के, वो भी सबसे पहले क्या है, जो इल्तुतमिश का अधिकार है उसको स्वीकार नहीं कर रहे थे, अनिच्छुक थे। राजपूतों को अपनी स्वतंत्रता का दावा करने का यहाँ पर अवसर मिला गया था। राजपूत है वो भी अपने आप में स्वतंत्र रहना चाहते थे, उनको भी अपनी स्वतंत्रता का दावा करने का यहाँ पर अवसर मिल गया था। कालिंजर, ग्वालियर, पूर्वी राजस्थान के जो क्षेत्र हैं जिनमें अजमेर और बयाना भी यहाँ पर शामिल हैं, इन्होंने भी सफलतापूर्वक स्वयं को तुर्की के प्रभुत्व से मुक्त कर लिया। यानी पहले ये तुर्की के अंडर में काम कर रहे थे, अब खुद ये स्वतंत्र हो गए थे। मतलब खुद को तुर्कों से इन लोगों ने मुक्त कर लिया, जिसमें हमारे राजस्थान के भी आ जाते हैं ग्वालियर और ग्वालियर, बयाना, अजमेर, ये सभी हैं। मतलब कि कालिंजर, ग्वालियर, पूर्वी राजस्थान के जो क्षेत्र हैं वो अपने आप को क्या है, तुर्की के प्रभुत्व से मुक्त कर लेते हैं। और लगभग क्या होता है, इसी समय इल्तुतमिश ने ग्वालियर, बयाना, अजमेर और नागौर को पुनः प्राप्त करने के लिए यहाँ पर कदम उठाए, क्योंकि ये अपने आप को स्वतंत्रता घोषित कर लिए थे, तो इसलिए इल्तुतमिश ने वापस से इनको पुनः प्राप्त करने के लिए यहाँ पर कदम उठाए। अपने शासनकाल के प्रारंभिक वर्षों के दौरान इल्तुतमिश का जो ध्यान है वो उत्तर पश्चिम पर केंद्रित रहा था।
और ख्वारिज्म शाह द्वारा गजनी की विजय के साथ उनकी स्थिति के लिए एक नया खतरा यहाँ पर पैदा हो गया, क्योंकि गजनी पर शासन किसने कर लिया था उसके बाद में ख्वारिज्म शाह ने गजनी पर शासन कर लिया था, क्योंकि यल्दिज को हरा करके गजनी पर शासन कर लिया ख्वारिज्म शाह ने। और ख्वारिज्म शाह के शासन की वजह से उसको यहाँ पर एक नया खतरा उभर करके सामने आता है। ठीक है, ख्वारिज्म साम्राज्य इस समय मध्य एशिया में, अगर हम बात करें इस ख्वारिज्म साम्राज्य की, तो जब इल्तुतमिश राजा था तो उस समय ख्वारिज्म जो शासन है या ख्वारिज्म जो साम्राज्य है मध्य एशिया में सबसे शक्तिशाली था, उस समय सबसे शक्तिशाली राज्य था। और इसके पूर्वी सीमा अब सिंधु तक फैली हुई थी। और इस खतरे को टालने के लिए इल्तुतमिश ने लाहौर की ओर कूच किया और लाहौर को अपने अधिकार में यहाँ पर ले लिया। अब कुतुबुद्दीन ऐबक के साथी थे जिनका नाम था गुलाम कुबाचा। तो यहाँ पर एक साथी हैं गुलाम कुबाचा की बात कर लेते हैं। कौन है ये गुलाम कुबाचा? ये कुतुबुद्दीन ऐबक के साथी थे गुलाम कुबाचा। इन्होंने खुद को मुल्तान का स्वतंत्र मतलब कि मुल्तान जो देश है उसका स्वतंत्र शासक घोषित कर दिया था। कुतुबुद्दीन के साथी गुलाम थे कुबाचा। और लाहौर और पंजाब के कुछ हिस्सों पर इन्होंने कब्जा कर लिया था। अब इल्तुतमिश ने कुबाचा को मुल्तान और उच से भी बाहर कर दिया, क्योंकि कुबाचा है उसने मुल्तान का स्वतंत्र रूप से शासक घोषित कर दिया, लाहौर और पंजाब के कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लिया। अब इल्तुतमिश नाराज हो गया। इल्तुतमिश ने क्या किया, कुबाचा को मुल्तान और उससे भी बाहर कर दिया। इस प्रकार दिल्ली सल्तनत की सीमाएं एक बार फिर सिंधु तक यहाँ पर पहुँच गई और पश्चिम में सुरक्षित इल्तुतमिश अपना ध्यान कहीं और लगाने में सक्षम था, क्योंकि पश्चिम में सुरक्षित हो गया था और पश्चिम में सुरक्षित हो गया था तो अपना ध्यान वो और जगह लगा सकता था। उसने अपने पड़ोसियों जैसे कि पूर्वी बंगाल के सेना शासकों, उड़ीसा और कामरूप के हिंद शासकों के क्षेत्र पर भी यहाँ पर छापे उन्होंने मारे हैं, यानी अपने साम्राज्य का उन्होंने विस्तार करना फिर स्टार्ट कर दिया। उसके बाद में क्या होता है, बंगाल और बिहार में इवाज नाम के एक व्यक्ति थे। बंगाल और बिहार में इवाज नाम के एक व्यक्ति जिसने सुल्तान गयासुद्दीन की उपाधि धारण की थी। तो ये एक व्यक्ति हैं बंगाल और बिहार में इवाज, इन्होंने इनको सुल्तान गयासुद्दीन की उपाधि दी गई थी। इन्होंने स्वतंत्रता ग्रहण की और 1226-27 में लखनौती के निकट इल्तुतमिश के पुत्र के साथ युद्ध में इवाज यहाँ पर पराजित होता है और मारा गया और बंगाल बिहार एक बार फिर दिल्ली के प्रभुत्व में आ गए। तो यहाँ पर इल्तुतमिश के पुत्र ने हराया था किसको, इवाज को, जो बंगाल और बिहार में शासन कर रहा था। उसने रणथंभौर और जालौर के विरुद्ध अपना आधिपत्य स्थापित करने के लिए अभियान चलाया। इल्तुतमिश है, उन्होंने रणथंभौर और जालौर के विरुद्ध भी अभियान चलाए हैं।
उसने मेवाड़ की राजधानी थी नागदा, जो कि उदयपुर से 22 किलोमीटर दूर थी, उस पर भी हमला किया है। लेकिन गुजरात की सेनाओं के आगमन पर उसे पीछे हटाना पड़ा, क्योंकि यहाँ पर मेवाड़ की सहायता के लिए गुजरात की सेना आ जाती है, इस वजह से इल्तुतमिश को पीछे हटना पड़ा था। वैसे इन्होंने मेवाड़ की राजधानी जो नागदा थी उस पर भी हमला किया था। प्रतिशोध के रूप में इल्तुतमिश ने गुजरात के चालुक्यों के खिलाफ एक अभियान चलाया, लेकिन इसे नुकसान के साथ ही खदेड़ दिया गया। मतलब कि गुजरात है वो नागदा की सहायता करने के लिए आया था। जब इल्तुतमिश ने नागदा पर हमला किया था तो गुजरात की सेनाएं यहाँ पर नागदा की सहायता करने के लिए आई थी। इससे नाराज़ होकर के प्रतिशोध के रूप में इल्तुतमिश ने क्या किया, गुजरात के जो चालुक्य हैं उनके खिलाफ शासन यानी अभियान चलाए, लेकिन उसको इसमें नुकसान ही हुआ, फ़ायदा नहीं हुआ। उसके बाद में आते हैं रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की उत्तराधिकारी कैसे बनी। लड़की थी लेकिन रजिया सुल्तान है किस तरीके से इल्तुतमिश की उत्तराधिकारी बनी। और 1236 से 1239 3 साल रजिया सुल्तान है उन्होंने शासन किया। तो किस तरीके से ये सुल्तान बनी और किस तरीके से शासन किया उसके बारे में बात करें। देखिए, इल्तुतमिश ने अपनी पुत्री रजिया को गद्दी पर बैठाने का निश्चय किया था। अपने दावे का मुखर करने के लिए रजिया को अपने भाइयों के साथ साथ शक्तिशाली तुर्की अमीरों के खिलाफ भी यहाँ पर संघर्ष करना था। मतलब रजिया को अपने भाइयों से भी संघर्ष करना था और साथ ही साथ जो तुर्की अमीर के थे उनके खिलाफ भी संघर्ष करना पड़ा, और वह केवल 3 वर्ष तक ही यहाँ पर शासन कर सकी। इसने राजशाही और तुर्की प्रमुखों के बीच सत्ता के लिए संघर्ष की शुरुआत को चिन्हित किया, जिसे कभी कभी चालीसा या चहलगानी भी कहा जाता है। यानी तुर्की के जो भी प्रमुख थे उनके बीच सत्ता के लिए संघर्ष की शुरुआत की गई थी, राजशाही और तुर्की प्रमुखों के बीच। किसके लिए? सत्ता के लिए संघर्ष की शुरुआत को चिन्हित किया था रजिया ने, और इन्हीं को हम कभी कभी 40 या चहलगानी कहते हैं। 40 चहलगानी कोर 40 तुर्क गुलाम अमीरों की एक परिषद थी। मतलब कि जो तुर्क गुलाम थे उन 40 लोग थे तुर्क गुलाम, उनकी एक परिषद थी जिसको हम 40 या चहलगानी कहते हैं, जो सुल्तान की इच्छा के अनुसार दिल्ली सल्तनत का प्रशासन करती थी। उसके बाद में एक इल्तुतमिश का वजीर आता है निजाम उल मुल्क जुनैदी। तो निजाम उल मुल्क जुनैदी कौन है? जिसने अपने सिंहासन पर बैठने का विरोध किया। तो इल्तुतमिश का एक वजीर आता है निजाम उल मुल्क जुनैदी, ठीक है। ये इल्तुतमिश का कौन था? वजीर था, जिसने उसके सिंहासन पर बैठने का विरोध किया और उसके खिलाफ रईसों के विरोध का या रईसों के विरोध का समर्थन किया और हार गया और भागने के लिए मजबूर हो गया। रजिया ने राजपूतों को नियंत्रित करने के लिए रणथंभौर के खिलाफ एक अभियान भेजा और अपने राज्य में कानून एवं व्यवस्था को सफलतापूर्वक स्थापित यहाँ किया है। एविशियन रईस याकूत खान को शाही अस्तबल का अधीक्षक यहाँ पर नियुक्त किया गया था। जो एविशियन रईस था उसको यहाँ पर याकूत खान, एविशियन रईस कौन था? याकूत खान। याकूत खान को शाही अस्तबल का अधीक्षक नियुक्त किया गया था और वह रजिया सुल्तान का पक्षधर था। तुर्की रईसों ने उन पर स्त्री विनम्रता का आरोप उल्लंघन, यानी तुर्की जो रईस थे उन पर स्त्री विनम्रता का उल्लंघन करने का आरोप लगाया और याकूत खान के साथ बहुत दोस्ताना व्यवहार यहाँ पर किया। लाहौर और सरहिंद में विद्रोह भड़क उठे और रजिया ने व्यक्तिगत रूप से यहाँ पर क्या किया, लाहौर के खिलाफ एक अभियान का नेतृत्व किया और शासक को प्रस्तुत होने के लिए यहाँ पर मजबूर कर दिया। सरहद के रास्ते में एक आंतरिक विद्रोह यहाँ पर छिड़ जाता है और याकूत खान मारा गया और रजिया को तबर हिंद में कैद कर लिया गया। हालांकि रजिया ने अपनी कैदी मलिक अल्तुनिया पर जीत हासिल की। तो यहाँ पर रजिया है, उन्होंने उनका ही खुद का ही कैदी था, मलिक अल्तुनिया पर जीत हासिल की और उससे शादी करने के बाद दिल्ली पर नए सिरे से प्रयास किया। रजिया ने बहादुरी से लड़ाई लड़ी, लेकिन वह जीत के करीब थी, तभी डाकुओं के द्वारा जंगल से उसे हरा दिया गया और मार दिया गया। तो इस तरीके से दिल्ली सल्तनत चलती है। उसके बाद में मंगोलों का उदय होता है। मंगोल साम्राज्य है उसने 1221 से 1327 तक भारतीय उपमहाद्वीप पर आक्रमण करने के कई प्रयास यहाँ पर किए हैं। मंगोलों का जो उदय है, मंगोल नेता आए थे चंगेज खान। तो चंगेज खान के आगमन के साथ ही शुरू हुआ, जो खुद को ईश्वर का अभिशाप कहने में गर्व महसूस करता था। मंगोलों ने 1218 में ख्वारिज्मी साम्राज्य पर हमला किया। मंगोल आक्रमण का दिल्ली सल्तनत पर गंभीर प्रभाव पड़ा है। इल्तुतमिश जो दिल्ली पर शासन कर रहा था, उन्होंने मंगोलों को शांत कराने या करने के लिए कोशिश की है। इल्तुतमिश था, वो दिल्ली पर शासन कर रहा था, तो उसने मंगोलों को शांत करने की कोशिश की। इसके परिणाम स्वरूप मंगोलों के हमलों का एक श्रृंखला हुई और सिंधु नदी भारत की पश्चिमी सीमा नहीं रही। अंततः इल्तुतमिश लाहौर और मुल्तान दोनों को जीतने के सक्षम था और इस प्रकार मंगोलों के खिलाफ रक्षा की काफ़ी मजबूत रेखा यहाँ पर बन गया। 1227 में क्या होता है, चंगेज खान की मृत्यु के बाद में शक्तिशाली हो जाते हैं मंगोल साम्राज्य, उनके पुत्रों में विभाजित हो जाता है। जैसे ही चंगेज खान की मृत्यु हो जाती है 1227 में, तो जो मंगोल साम्राज्य है चंगेज खान के जो भी पुत्र थे उनमें वो विभाजित हो जाता है।
उसके बाद में देखते हैं कि जो बलबन है वो सत्ता में कैसे आया, इसके पीछे क्या स्टोरी है, क्या कहानी है। देखिए, राजशाही और तुर्की प्रमुखों के बीच संघर्ष प्रमुख मुद्दों में से एक था, जो उलगू खान तक ये जारी रहा है, जिसे इतिहास में बलबन की उपाधि यहाँ पर दी गई है। समय के साथ साथ उसने राज्य पर नियंत्रण कर लिया और वर्ष 1265 में वह सत्तारूढ़ होने में सफल भी रहा है। ठीक है, यानी कि 1265 में उसको सिंहासन यहाँ पर दे दिया जाता है। इससे पहले बलबन ने इल्तुतमिश के छोटे बेटे थे नसरुद्दीन महमूद के यहाँ नायब या डिप्टी का पद संभाला था। इससे पहले बलबन कहाँ पर था? इल्तुतमिश का बेटा था नसरुद्दीन महमूद। तो इल्तुतमिश का बेटा था नसरुद्दीन महमूद, उसके यहाँ पर नायब और डिप्टी का पद संभाला था, जिसे बलबन को वर्ष 1246 में सिंहासन प्राप्त करने में सहायता की थी। तो 1246 में बलबन को सिंहासन किसकी सहायता से मिला? नसरुद्दीन महमूद, जो कि इल्तुतमिश का बेटा था। बलबन ने नसरुद्दीन महमूद की पुत्री से शादी की थी, यानी इल्तुतमिश का जो बेटा था नसरुद्दीन महमूद, कौन था? नसरुद्दीन महमूद, इसकी बेटी से बलबन शासन शादी कर लेता है। युवा सुल्तान के लिए अपनी स्थिति को और यहाँ पर सुदृढ़ कर दिया। बलबन के बढ़ते अधिकार ने अनेक तुर्की प्रमुखों को अलग थलग कर दिया, जिन्होंने नसरुद्दीन महमूद के युवा और अनुभवहीन होने के कारण सत्ता के मामलों में अपनी पूर्व शक्ति और प्रभावों को बनाए रखने की आशा की थी। उन्होंने वर्ष क्या किया, 1253 में एक षड्यंत्र रचा और बलबन को उसके पद से बेदखल कर दिया। बलबन का जो स्थान है उस समय 1253 में षड्यंत्र रचा, जो भी यहाँ पर कौन थे, जो भी तुर्की के प्रमुख थे। अभी बलबन की जगह पर शासन में कौन आता है? इमादुद्दीन रेहान आ जाता है। इमादुद्दीन रेहान ये आ जाता है। भारतीय मुसलमान था और एक अलग समूह का यहाँ पर गठन किया जाता है। बलबन अलग हटने को तैयार हो गया, लेकिन सावधानी से उसने अपना समूह बनाना जारी रखा। यानी बलबन जो है एक अलग हो जाता है और सावधानी से वो समूह बनाता रहता है, ग्रुप बनाता रहता है।
एक अलग समूह का गठन बलबन करता है। बलबन ने मंगोलों के साथ भी संपर्क स्थापित किए थे और जिन्होंने पंजाब के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया था। सुल्तान महमूद ने बलबन के समूह की शक्ति के अनुसार, सुल्तान का महमूद था, उसने बलबन के समूह की शक्ति के सामने झुक करके रेहान को बर्खास्त कर दिया और कुछ समय पश्चात रेहान पराजित हुआ और मारा गया। बलबन ने अपने कई अन्य प्रतिद्वंदियों को निष्पक्ष और बेईमानी से छुटकारा दिलाया और 1265 में सुल्तान महमूद की यहाँ पर मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में बात करें मजबूत केंद्रीकृत सेना, यानी इसके समय पर जो सेना थी इसकी वो मजबूत थी सेना, ठीक है। आंतरिक गड़बड़ी से निपटने और मंगोलों को खदेड़ने के लिए बलबन ने एक मजबूत केंद्रीकृत सेना का गठन किया, जिन्होंने पंजाब में घुसपैठ की और दिल्ली सल्तनत के लिए गंभीर खतरा यहाँ पर उत्पन्न कर दिया, ठीक है। अभी एक कर आता है दीवान एक अर्ज। दीवान ए अर्ज का मतलब क्या है? देखिए, दीवान ए अर्ज को पुनर्गठित किया गया और उन सैनिकों को पेंशन दी गई जो अब सेवा के लायक नहीं थे। बलबन ने मेवातियों, राजपूत जमींदारों, गंगा यमुना दोआब और अवध के डकैतों से निपटने के लिए लोहे और रक्त की यहाँ पर नीति अपनाई है, ठीक है। दोआब और कटिहार जो कि आधुनिक रोहिलखंड में है, दोआब और कटिहार कहाँ पर है? आज के रोहलखंड में है। इसमें बलबन ने जंगलों को काटने, विद्रोही ग्रामीणों को समाप्त करने और पुरुष, महिला और बच्चों को गुलाम बनाने का आदेश दिया। बलबन ने इन कठोर तरीकों से स्थिति को नियंत्रित किया और अपनी सत्ता की ताकत द्वारा लोगों को प्रभावित करने और उन्हें डराने के लिए बलबन ने एक शानदार दरबार बनाया के रखा था। फिर बलबन की मृत्यु हो जाती है। वर्ष 1286 में बलबन की मृत्यु हो गई। निसंदेह वह दिल्ली सल्तनत विशेष रूप से सरकार और संस्थानों के मुख्य वास्तुकारों में से एक था। अब है गुलाम वंश की वास्तुकला के कुछ उदाहरण हम देखेंगे। गुलाम वंश की वास्तुकला के कुछ उदाहरण, जैसे कि गुलाम वंश के शासकों के द्वारा निर्मित महत्वपूर्ण इमारतें, जैसे कि गुलाम वंश के शासकों द्वारा कौन कौन सी इमारतें बनाई गई। पहला है कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद। यह भारत का सबसे शुरुआती मस्जिदों में से एक है, कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद, और यह कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा 1192 से 1198 के बीच बनवाई गई थी। कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का अर्थ है इस्लाम की ताकत, और यह कुतुब मीनार के उत्तर पूर्व में बनी हुई है। ठीक है, कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद जो कि इस्लाम की ताकत है, कुतुब मीनार के उत्तर पूर्व में बनी हुई है। अब यह आता है कुतुब मीनार की बात। देखिए कुतुब मीनार कहाँ है, क्या विशेषता है। कुतुब मीनार जो है लाल और बफ बलुआ पत्थर से बनी हुई कुतुब मीनार भारत की सबसे ऊंची मीनार है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1199 ईस्वी में पहली मंजिल तक मीनार की नींव रखी थी 1199 में। उसके बाद उसके उत्तराधिकारी और दामाद आए थे सामुद्दीन इल्तुतमिश। उनके द्वारा तीन और मंजिल बनाई गई थी 1211 से 1236 तक। तो उसके बाद में मीनार के विभिन्न स्थानों पर अरबी और नगरी अक्षरों में कई शिलालेखों के से कुतुब के इतिहास का पता चलता है, जो कि मीनार में बहुत सारे स्थान है, वहाँ पर अरबी और नागरी अक्षरों में कई शिलालेख थे, उनमें कुतुबुद्दीन के जो कुतुब के इतिहास का पता चलता है। प्रांगण में लोह स्तंभ पर चौथी शताब्दी ईसा को ब्रह्मलिपि में एक संस्कृत में एक शिलालेख है, जिसके अनुसार चंद्र नामक एक शक्तिशाली राजा की स्मृति विष्णुपद के नाम से जानी जाने वाली और पहाड़ी पर स्तंभ को विष्णु ध्वज भगवान विष्णु के माना के रूप में स्थापित किया गया था। उसके बाद में हम देख लेते हैं एक अढ़ाई दिन का झोपड़ा है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा जिसे ढाई दिन की मस्जिद के रूप में भी हम जान सकते हैं या जान सकते हैं। ठीक है, भारत के अजमेर राजस्थान में स्थित है अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है। इस मस्जिद का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1199 ईस्वी में ही करवाया था। फिर नसरुद्दीन मोहम्मद सुल्तान घारी का मकबरा है। सुल्तानगढ़ी का मकबरा कुतुब मीनार से लगभग 6 किलोमीटर पश्चिम स्थित है। सुल्तानगढ़ी का मकबरा इसे वर्ष 1231 में इल्तुतमिश ने अपने सबसे बड़े पुत्र नसरुद्दीन महमूद के अवशेषों पर बनाया था। सम्मद उद्दीन इल्तुतमिश का मकबरा, शमसुद्दीन इल्तुतमिश का मकबरा क्या है? शमसुद्दीन इल्तुतमिश का मकबरा कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद के उत्तर पश्चिम स्थित है। इस मकबरे का निर्माण इल्तुतमिश ने स्वयं 1235 ईस्वी में करवाया था। फिर है बलबन का मकबरा। गयासुद्दीन बलबन का मकबरा मेहरौली, नई दिल्ली और भारत में स्थित है, जिसे 1287 ईस्वी में बनाया गया था।
देखिए बलबन का मकबरा कहाँ पर है? महरौली नई दिल्ली में स्थित है। 1287 में बलबन का मकबरा यहाँ पर बना दिया जाता है। उसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे दिल्ली सल्तनत की जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। देखिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।